गुद मॉनिक्स तुडे आइसे वालगें को एड़र्मेंट क्लास्ट चानल 4 तुडे भी में कंटीडियो अबर 11 चेप्टर डो वाल्यो फ्लावर वाल्यो फ्लावर में हमने बॉंगों सारी चीजे सितनी यह लिए से रिंगम एकसाइटमेंट इस देसा है कि इसमें फ्लावर्स के बार में बहुत सारा नौलेज हमें मिलेगा तो फ्लावर्स कितने टाइज के होते हैं कि काम है उसका किस तरह से यूज होता है वो सारी चीज़ा हमने के इस लेजन में सिखे वैसे यह एकसन हो गया हमारा मैंने एकस्प्लेइन कर दिया था फूरा चक्टर बड़ यहां पर हम्रें कर दिया था चौंस फ्लावर्स के ओपर उपर क्रोफ्ष के वोते आंट अंट बार में कौनसे गरो होते हैं तो वो सारे question हमने लिख लिये थे यहाँ पर two question और भी आपने लिखे थे तो मैंने three number पर हम यहाँ पर start करते है यहाँ पर three number का question है Now you were just counting flower, warrant you तो आप तरगी सी पार्ट में जाते हो तो वहाँ पर आप flower count करना तो क्या flower count कर पाओगे Yes, but it is not possible to count and count the flower in garden as they are countless तो अगर आपके घर में एक वाट है या दो वाट है तो उसमें कितने flower आया है तो आप count कर पाओगे बट अगर आप कही गार्डन में गया हो, वो पुरा field हो गार्डन हो या पुरा field हो flowers का तो वहाँ पे आप flowers count नहीं कर पाओगे तो यहाँ पे question है, यह question दे उसका answer में repeat देती हूँ Yes, but it is not possible to count the flowers in garden as they are countless वो countless जैसे stars को हम count नहीं कर पाता है न stars कितने सारे में आप count कर पाए हो अज तक तो भी तो वैसे flowers का अगर गार्डन है पुरा तो आप count नहीं कर पाओगे आपके घर में अगर कोई pot है तो वहाँ पे आप count कर लोगे पढ़ियां आप नहीं कर पाओगे फोर नंबर है are there any trees of plant which never have any flower तो आपको पता है कि ऐसा कोई plant और tree जिसके उपर flower ना आते हो आप सोचोगे कि flower तो बहुत सब्सक्राइब नहीं आते हैं बट flowers होते हैं जो भी plant होते हैं जैसे आप प्रिंचल या कोई भी वैजिटेबल हो तो उसके पहले जैसे फ्लावर में भी पहले बॉट्स बनते हैं उसकी कलिया बनती है और फिर उसमें से फ्लावर नो होता है तो वैसे ही वैजिटेबल हो या कुछ भी ओप वहीं प्लाटों उसके उपर ंफ्लावर तो आती है जैसे सिंपल सा तुलसी लेड़ा आक के गद में चुलसी होगी तो आपको ऐसा लगता एक तुलसी के उपर कहा फ्लावर होते हैं वट छी आपने देखा होगा जब एक तम घ्री चोटे-चोटे-चोटे तो वह उस्के इसे लाफ़सरी होते हैं, तो हम्हें यह ऐसे आपले अधे नाम लिखने हैं, जिसके ओपर कोई फ्लावर ना आपके हैं यहां पर है, मैंने लितका है, question है, are there any trees or plants which never have any flowers? तो answer है, money plant and body for have ever any flowers. तो money plant आपके बढ़े हुआ, देखो money plant कैसे ग्रोग होता है, जैसे मैंने तुर्सी का example दिया, तो तुर्सी जो ग्रोग होती है, अगर हमें तुर्सी का पौदा लगा ना हो, तो उसी के flowers में से तुर्सी भी तुर्सी बन सकते हैं, money plant कैसे है, money plant को तोड़के, गई से भी बीच में से भी तोड़के हम, फिर से मिल्टी में या पाणी में रख दोगे, तो वो ग्रोग हना start हो जाएगा, तो उसके flowers नहीं होते हैं ना उसके कोई seeds होते हैं, तो money plant है, कैसा plant है, जिसके कोई flowers नहीं होते हैं, और next है conifer, conifer मतलब triangle shape के trees होते हैं, आप अगर image देखोगे, search करके conifer की, तो वो triangle shape के mountains के उपर trees होते हैं, जिसके उपर में कोई flowers नहीं आते हैं, ओके, तो ये दो खर होगें, फिर next five number है, are there any things in your house which have design of flowers made on them, तो क्या आपके गर में ऐसे कोई things हैं, जिसे हैं, जिसके उपर flowers से बने हुई कोई design है, flowers है बने that means flower की print, जैसे ये मेरा विडूपटा है, तो यहां बेरे को flowers बने हुए हैं, तो पैसी वाली design की बात हो रही है, ऐसा नहीं कि flower को use किया, okay, flower को use किया, ऐसा question नहीं यह question क्या है, flower की design, तो हमारे बहुत सारी चीज़ों के उपर flower की design में होती है, हमारे clothes के उपर में होती है, है ना, bed sheet होती है, उसके उपर, तो answer है, yes, there are several things in my house that have design of flower, बहुत सारी चीज़े ऐसी होगी, जिसके उपर flower की design होगी, त्री सार, bed sheet, फीरो cover, my mother, सारी, etc. मैंने सिर्ट त्री चीज़े लिखी है, त्री सार, bed sheet, ये तिनों चीज़ों में तो मिले जाए हैं आपको flower की design, बट उसके अलवा extra की आप लिख सकते हो कि आपके, इसके उपर भी flower की design होती है, फिर आपकी कोई books होती है, उसके उपर भी flower की design वाले cover होते है, तो बहुत सारी चीज़े ऐसे आपके, कपड़े दी, अगर गॉस है तो उसके address होगा, from होगा, तो उसके उपर भी flower की design होती है, इसके अलवा extra भी लिख सकते हो, फिर से भी बिख करते हो, कि are there any things in your house which have designs on flower made on them, तो yes, there are several things in my house that have designs on flower, these are red sheet, pillow cover, my mother, darling, etc. इसके अलवा extra लिख सकते हो, कि कौह सारी चीज़ों के उपर flower, flower की design होती है, जैसे टूर्मेट भी होता है, या कार्पेट होता है अमारा घर के अंदर, तो उन सब के उपर भी flower की design होती है, चलो next question लिखेगे, तो मैं ये रावा राप कर देती हूँ, इस साइड वाला आपकी लिख लिख लिखा होगा, मैं राप कर देती हूँ, ओके, बहुत ही easy, आप समझ के लिखोगे ना, जोब भी आप लिखो, बोल पोल के लिखो, और की तरह से बता है, नाव लिखो नाथ, N-O-W, N-O-U-U-W-E-R-E, इस तरह से spelling बोल पोल के लिखोगे, spelling राप होती है चाहे जी, और लिखने में भी आपकी इतना easy रहेगा, और आपको लिखने की practice के साथ साथ, handwriting भी अच्छी निकान दी है, अब मैं every video में ये चीज़ बताऊंगी, कि please improve your handwriting, अब मैं बॉट में गंदा गंदा लिखनू की, मैं बोट जूदी handwriting निकाल हुआ अबी, तो फिर मैं देखू की क्या आप लिखपा होगे, फिर आप complain करोगे कि मैं बॉट आपने कितना गंदा लिखा, ऐसा होगा न, तो ये मैं मुझे भी अच्छी handwriting निकाने पड़ेगी, तो आपको भी अच्छी handwriting निकालनी ही पड़ेगी, ओके लगी handwriting बित्कुर नहीं चलेगी, चले, मैं ये रापकर के दिखूँ, नेक्ट कर्चन हाँ लिखेंगे, जैसे हमने चैप्टर में देखा था, कि आपने ऐसा कोई बॉर्ड देखा है, जहां पर लिखाओ, दो नट फ्लावर्स, तो वो वाला question हम लिखेंगे यहां पर, 6th number, Have you ever seen a ball lying? Have you ever seen a ball lying? Do not love, do not love, P-N-O-C-A love, flowers, S-N-A-W-E, Do not love flowers, Put up anywhere Put up Any Questionbit Have you ever seen a word Like Do not love flowers Put up Anywhere Last word लकाँ The answer is आपने कही हैं एंडी यह एक जिदायो गया I have seen this type of board Yes, I have seen this type of board This type of board इन प्टन वादन और इन गाल मिध्यार्ट पाद, प्रग प्रोली पाद, क्यों अवार्ट प्ली पाद, तो ऐसा वाला बोर्ड आपने आप कहां पे देखा होता है Yes, I have seen this type of pot in the garden and the falling part तो गार्डन में इस लेट का बोर्ड दिखा होता है दूसरा में बोर्ड होता है दूसरा बोर्ड काम सा होता है प्लीज बना गार्डेश के लिए कच्रा कहीं पे भी घर डाल देते हो तो वाँ में एक डॉस्ट में जैसा रखा होता है प्लीज गिव मी प्लीज गिव मी मतब कच्रा मुझे दो इस टाइट का भी एक बोर्ड होता है तो गंद की मत खेलाओ तो वो सारे बोर्ड लगे होगे होते हैं तो उस टाइट की यहां पे जहां पे गार्णा होता है और जहां पे प्लीज पार्ड होता है वहां पे इस टाइट के बोर्ड लगे होते है ओके नेक्ट प्रेस्टन लिखेगे डू पीपर फ्लॉक्स आपर ज्से ज्से, लिप्रेटोर लिव्रेटिये उन्माबे ए्टारी कर दिलिए लाइन्माब लिव्रेटिये तो ऐसा दिखिने के पर ती कौन ऐसा करता है कि फिल्वी तोड़ के दे जाता है कौन ऐसा करता है को ऐसा करता है तो वो देखे कि do people love flower प्रूब प्रूब दोग टाहर एंग जब थे वहत्वी प्रूब प्रूब और खावड़ प्रूब तो क्या ऐसा करते है, पीपल की जाब, आपर जोड लगाए, फिल्बी कोई ऐसा करते है कि फिल्बी तोर के चला जाए, नो, पैसे जो अभी छोटे बच्चे जो वो समझते नहीं है, वाट पैरेंट उसे समझा देते हैं, तो यहाँ पर रहाम आंसर लिखें के नो, सेज्ट ओने ये उसा साईंड लिखना है, रहाँ जो उसे समझते नहीं है, वाट जो अपर लाए, नो एंड लाए, को नेए, लाए, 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 Lacan एंड, लाए, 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 ये, इस थाइब एर बाद बाद यहाँ पे इस थाइब और दैब पे इस थाइब लोगोर इस थाइब भाद रूजरी नौ। Usually people do not vlog flower in this type of world तो ऐसे तो लिखा होता है तो पहले तो क्योंकि अभी जगे पे क्या रग़ा हो आए ते हमारा इंडिया कैसा होगा है? Digital इंडिया मनद गया है ना तो हर जगे पे कैमरे रगे होगे होते हैं तो अगर आपने फ्लावर तोड़ा भी तो सिक्यूरिटी वाले को पता चल जाएगा जो वहां का जो इंचाज होता है उनको पता चल जाएगा तो फिर वहां पे बहुत सारी जगों पे ऐसा भी होता है कि फाइंड रखा हुआ है तबी तो पबिक को चीज करना मन करें के ना इसलिए बहुत सारे पीपल भी प्रवीट्या होगा है कि यूजली पीपल जहां पे इस सरह का बहुत लगा हुआ है वाहां में हो लो फ्लाव नहीं करते है फ्लाव नहीं करते हैं इसलिए लूंटेव टेपले कि अच्रू साहां है वहीं करें़ए येपली एंच्टा सिight जोवद्य कि जोश दोशी करना करते लेवर के दोशनार विकलत शुत मौद्ट टेर्श येबता है तो ऐसा क्यों गते हैं, तो सम पीपल ओवेड़ रूल्स, सम पीपल ओवेड़ रूल्स, गूल्स, विल्स सम पीपल, सम पीपल, सम पीपल करेणी पीपल, कि आरदे तो सम पीपल ओगेंगें, तो सम पीपल और अगर तोरते हैं, तो जू तोड़ते हैं, कि why do you think they do this? तो आप लोग को क्या रता हैं कि अगर तोड़ते हैं तो जू तोड़ते हैं, तो जू नहीं तोड़ते हैं? तो यहां पे देखो जैसे स्कूल में भी बहुत सारे रोल्स हैं, कि आपको आइकार्ट कमवर्सरी बेंट आना है, या फिर लाइन पे क्यूवें चलना है, अपरी टाइम, जब भी आप लांच टून है, बैठो तो सांती से लांच टून है, बतलब गीरा नहीं चाहिए, बहुत सारे स्कूल की भी रोल्स होते हैं, फिर भी टाइम पे स्कूल में आना चाहिए, फिर होमबग देरीड आना चाहिए, बहुत सारे बच्चे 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 बहुत सारे करता है, तो यह चीज़ होती है या में, तो यह question 6, 7 and 8 हमने लिखा, और भी question है वो हम लिखेगे, मैं इस side कर आउट कर दे लिए, आउट से लिए झाल, तो यह झाल, hadn't be about... पम्र ठोब्सृसा सिर्पितर और।ज स आप्र मわかंऊ fi। अогन रेविवनी की फ्रूब्स्लॉवस krijgen पहाला है तो क्या होगा ऐसे सिट्वेश्में कि अगर सब लोग फ्लावर तोडने लगे तो क्या सिट्रेशन क्रेट होगी? जर वो लू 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 ? बयागों सिर्व कोडने करी लू लूू लूू लूदume क्या सिर्वेशन करेशन। लूमेड़ लू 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 लू? to make the world of garden and park beautiful. लोप्री लेट लेटी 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 लेटीटी नहीं? Quesitian क्या है कि, what would happen if everybody loves flowers? So answer है कि that would be no flowers make the world of garden and park beautiful. Garden and park है या कोथी अगी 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 है. तो वो हमें कितने अच्छे लगेगे, अगर फ्लावर सब दोर दोर के फ्रेंग देगे, तो वो प्लांट्स की जाधा दिन रहेगे नहीं, फिर प्लांट्स भी एक उमर चाहे गए और वो साथ पे पूरा हमारा बॉर्ट हो है और ब्यूटिफल नहीं रहेगा, कैसा नहीं रह जैसे हमारा अर्च एकदम ब्यूटिफुल है ना, बहुत चाहरे एरिया ऐसे हैं, जहां पर द्विनरी इतनी साधा है, जहां पर फ्लावर्स होते हैं, तो वो एरिया देखना में कितना अच्छा लगता है, कि जैसे हमारे या यह जो सीटी है, सीटी में ना, तो पली पर द प्रूंने जाते हैं, आप जाओ या भी कोई भी प्लेस पे, तो साफ उतारा जाओ, या फिर कोई भी ऐसी प्लेस पे जाओ जहां पर ग्रीनरी इतनी सारी इतनी सारी फ्लावर्स होते हैं, तो वो देख के हमें इतना अच्छा लगता है, वो यह चीज को हम स्पोइट आप एसा है, थो मैं भी तो दोड़ गा, ऐसा नहीं सोचना है, उसे रोपना है, अदरवाइस यह नहीं करा है, यह नहीं पोल रहा है, तो मैं भी बोड़ी, तो अगर कोई गलत चीज हो रही है, क्या देख रवा कि कोई बॉए या गॉल और बार जॉथ बोल्ल बार्स आपको जाके आपको रोपना चाहिए कि प्लीज दू नाट देस ओके आपको यह ज़िस दनी करनी है क्या अधर्वाइस आप सोचोगे कि इतने सारे बैठे हैं वो जाके उसको नहीं कुल रहे तो मैं क्यों कुल बें जाओ मुझे क्या पड़ी है ऐसा नहीं सोचना है जगा प तो वो सारे responsibility भी हमारी एज़ और हम अपनी responsibility सीखेगे तभी हम दूसरों को वो चीज बता पाएगे तो यह चेकर में यहिंदे stop करें और थोड़ी से अभी फिलीट अप्रैंक से वो सब हम next career में continue करें ओके, thank you so much sorry, रार एक question हम लिएक देते है, okay एक question हम लिएक देते है 11th number what kind of sand what kind of sand does flower does flower have तो कौन से टाइब के sand what kind of sand does flower है वह बहुत सारे perfume उसके उसे sand के चेटे, okay तो वो जो smell आती है तो बहुत सारे perfume तो what kind of sand does flower have flower के तो इस टाइब के होजे तो it has lovely sand it has as lovely sand okay lovely होते बहुती nice होते हैं, lovely होते हैं आप उस तरह से आप दिख सकते हो उसे जो एक question अब हो भी देते हैं, यहाँ पर इस साइट आपे रहा करते हैं यहाँ पर यहाँ वाँ स्वाँ यहाँ बहुता हैं.. owar grow in bunches तो क्या flower in adorable flower पूरे bunch में grow जैसे बड़ाना का bunch होता है ना graphs का bunch होता है तो वो bunch में होता है पुरा तो वैसे ही आपने को फ्लावर देके जो पूरे bunch में grow होते तो usually नहीं होते हैं, तो यहांपे answer आएका no, usually they do not grow, usually they do not grow in bunches, okay? पेटल्स, यहांपे और एक question था, question है, आपकी पैटल्स एट में उसकी पंपुरिया, या पंपुरिया, पैटल्स एट में फ्लावर्स की पंपुरिया, फ्लावर्स एक ही चीज नहीं है, जैसे अगरी नौर भूप है, तो नौर भूप में भी कितने सारे pages होते हैं, वैसे ही ह पैटल्स होते हैं, पैटल्स एट में पंपुरिया होते हैं, तो यहांपे और वाला question है, 13 नमबर, कि how many पैटल्स दर्स लावर्स है, how many पैटल्स, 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 पैट प्लावर है प्लावर है यहां पे ग्रिटान निरमर प्रेल है रिख मुदोः फ्लावर ग्रोइन बंचेश तो फ्लावर बंचेश में ब्रोह होते हैं आपके को यह से फ्लावर दे के तो नहीं होते हैं, तो no, usually they do not grow in बन चीज़ियां पर, usually word लिखा है, that means ऐसा नहीं है कि कोई होते भी होगे, but normal जो हम पोस, जो वैरिफोल, लोड़ास, वो सारे जो फ्लावर्स हमने देखे, वो सारे बंच में नहीं होते हैं, तो फोगे एक लिस टाइब का भी होगा, कि आपन मैं देखा होगा, I think गुल मोहर या उसके ओपर पूरे एक साथ, but no, single single होते हैं, यह ऐसा नहीं कि एक को तोड़ा, जैसे ग्रेप्स और बनाना के बंच होते हैं, उस टाइब का कोई होता नहीं है, तो no, usually they do not grow in बंचीज, बंच में हो सारे बंच में वो सारे बंच नहीं हो आपके पास अगर कोई flower है, तो आप कांट करके रखना, कि रोस है, आपके पास कापूर की मतलब आपको फ्लावर नहीं करना है, ओके आपके घर में अगर रोस flower है, और पो सूप गया है, तो उसकी पंखुरिया कोड़ के रेखना, सूप गया है, तो मैं ऐसा नहीं बोर्ण विटारिकित भूर को खरत कर और अब तो आपको वाधार को रोज है या कोई भी फ्लावर है आपके घर में तो वो फ्लावर जमैनेगों जाओ के तो उसकी इतनी 40 लिखनेगों ऊसकी 4 जाएं काम डी होते हैं कि यहां पर आंसर से अइसे होते हैं इसा नहींुत है यहां से इतने से इतने तब हो सकती है कि वह 40 से 100 तब हो सकती है, 100 से जाना भी हो सकती है, आप मैरे कॉल देखोगे, आप मैरे कॉल की एक पंपुरिया आप बिंगांके पैटर्स बिंगांके देखोगे, तो बहुत सारी हो जाएगी, तो वह पूरी पैटर्स से बने हुए होते हैं ना, फ्लावर्स, तो वह about 40 to 100 प जैसे मैंने बता है, जिसके 5 or 63 पैटर्स होगे, जादा पैटर्स नहीं होते हैं, तो आपको ट्राइगे कि आपके गर में, आपको कोई मोगरा का सावर है, जो रोज हो रहा है आपके गर में, तो वह जब सूख जाए ना, तो उसको कांट कर देखना कि इतनी पैटर्स होती यहां पे almost question and answer done हो गया है, एक तो अभी feeling तो blanks हमारे बागी है, तो वह हम next video में लिखेगे, यहां पे 10 अबर what would happen is, everybody love flowers, so there will be no flowers to make the world of garden and park beautiful, next day what kind of sanders flowers है, तो वह लगगी होता है, उसके बार ना, जितने word आपके होगे, सुनगा, मतलब उसकी जो smell होती है, वो किस time की होती है, sand that means not, हम जो perfume लगाते हो ने, उसकी sand that means smell कैसी होती है, तो वो होती है, इतना lovely, nice होती है ना, जिसको, मतलब हमारा, पुरे आस-पास का area महें बुपता है, ना, sand से, next day do the flower growing branches, तो उन्हों अरूजिव दे दे दूना, growing branches, 30 number, how many petals does flower have, about 4,200 petals does flower have, okay, next figure में हम थोड़ी सी filling the blanks से, वो continue करेंगे, जहां पर ये chapter start करेंगे, thank you so much.